Hello students, I am Pooja miss from augustuseducation और आज हम देखने वाले हैं इंग्लिश कुमार भारती के यूनिट सेकंड की 2.4 पोएम the pulley. तो आइए देखते हैं पुली का मतलब क्या है। पुली का मतलब हिंदी में होता है चरखी या चाक जो गोल आकार का होता है। इसी चरखी के अंदर एक रस्सी या चेन लगी होती है जिससे हम वजनदार वस्तु को बड़ी ही आसानी से ऊपर की तरफ खींच पाते हैं और उसी वस्तु को नीचे भी रख पाते हैं। चरखी कई तरीके की होती है, जैसे कि कुएँ से पानी निकालने की चरखी, एलिवेटर की चरखी, एक्सरसाइज मशीन की चरखी, थिएटर में पर्दे खोलने की चरखी और वज़न उठाने की चरखी। पर हम पोएम में जिस चरखी की बात कर रहे हैं वो अलग है। ये चरखी हमें भगवान से जोड़ती है। ये एक साधन है इंसान का रिश्ता भगवान के साथ जोड़ने का। यहाँ पर पोएम में चरखी जो एक मैकेनिकल डिवाइस है, इसे यूज़ किया गया है दुविधाएँ बताने के लिए। जैसे इंसान के ज़िंदगी में चरखी की तरह चलने वाली दुविधाएँ होती है, इसलिए वो भगवान को याद करता है, भगवान से प्रार्थना करता है और भगवान इसी प्रार्थना की डोर से अपने बच्चों को अपने पास खींच लेते हैं, यानी अपने करीब रखते हैं। और इसी तरह से इंसान भगवान को कभी भी भूल नहीं पाएगा जब तक उसके जीवन में अशांति है और दुविधाएँ है, उसे भगवान की याद आती ही रहेगी। और यही पुली है जो हमें भगवान से जोड़ती है। ये पोएम george herbert ने लिखी है। george herbert का जन्म 1593 में मॉन्टगोमरी यूनाइटेड किंगडम में हुआ था और उनकी डेथ 1633 में बेमर्टन सेविसबरी यूनाइटेड किंगडम में हुई थी। george herbert यूनाइटेड किंगडम के वेल्स कंट्री से बिलोंग करते थे, जहां पर बोले जाने वाली भाषा वेल्श है, इसीलिए इन्हें वेल्श पोएट भी कहा जाता है। जॉर्ज इंग्लैंड के चर्च में फादर थे और धार्मिक चीज़ों पर स्पीच भी दिया करते थे। फादर की जॉब करने से पहले george herbert इंग्लैंड के पार्लियामेंट में काम किया करते थे। जॉर्ज सिर्फ धार्मिक कविताएं लिखा करते थे जो उनके दिमाग के कल्पना में आती थी और उन्हें इस बात का गर्व था। ये पोयम हमें सबूत देती है एक निराले संबंध का जो दोनों तरफ से है, जैसे कि एक अद्भुत रिश्ता जो भगवान और उनकी प्रार्थना करने वाले भक्तों के बीच है। हालांकि भगवान के तरफ से जो रिश्ता है अपने भक्तों के लिए वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों पर, अपने भक्तों पर बरसात की है कई सारे तोहफों की और अपने बच्चों को दान में अपना आशीर्वाद दिया है। दुविधाओं की चरखी पर जो प्रार्थना करके दुविधाएं मिटाने की रस्सी छोड़ी हुई है, उसी रस्सी से भगवान हम मनुष्य को अपनी तरफ खींचते हैं और इसी के लिए हम भगवान के आभारी हैं। इस पोयम में हम देखने वाले हैं कि भगवान ने अपने बच्चों को बहुत सारे कीमती तोहफे दिए, पर उसी समय भगवान ने ये आशा की कि मुझे इसके बदले कुछ चाहिए। तो भगवान की क्या उम्मीद थी? क्यों भगवान ने सारे के सारे तोहफे नहीं दिए? क्यों भगवान वो एक आखिरी तोहफा देते वक्त रुक गए?
पोयम में हमें साफ तौर पर आध्यात्मिक विषय पर बताया जा रहा है ताकि लोगों तक धार्मिक विचार पहुंचाया जा सके। ये मैसेज पोयम में एक ऐसी चीज़ का इस्तेमाल करके बताया गया है जो कि साइंटिफिक है, जैसे कि पुली जो एक साइंटिफिक इमेज है और साइंस धार्मिक चीज़ों पर विश्वास नहीं करता। तो आइए स्टार्ट करते हैं पोयम। जब भगवान ने पहली बार इंसान को बनाया तो उस समय भगवान के समीप एक जादुई प्याला पड़ा हुआ था जिसके अंदर भगवान का आशीर्वाद भरा हुआ था। इसीलिए इस प्याले का नाम आशीर्वाद का प्याला था। भगवान ने सोचा क्यों ना एक अद्भुत प्राणी बनाया जाए जो सबसे अलग हो और जिस पर सारे देवलोक को गर्व हो, और इसीलिए उन्होंने आशीर्वाद के प्याले से एक एक आशीर्वाद इंसान बनाते वक्त इंसान में डालना शुरू कर दिया ताकि इंसान बनाते वक्त इंसान में कोई कमी ना रह जाए। और फिर भगवान ने विश्व की सभी चीज़ें जिसके अपने अपने विशेष गुण थे उन सारी बिखरी हुई संपत्ति को इकट्ठा करके डाल दिया इंसान के छोटे से शरीर में। तो वो कौन सा आशीर्वाद था जिसने सबसे पहले इंसान के शरीर में प्रवेश किया? सबसे पहले आशीर्वाद के प्याले से शक्ति के आशीर्वाद ने अपना रास्ता बनाया ताकि इंसान के शरीर में जा सके। इससे इंसान मन से और शरीर से शक्तिशाली बना। उसके बाद सुंदरता का आशीर्वाद इंसान के शरीर में डाला गया ताकि इंसान के अंदर सुंदर विचार आए और वो मन से और शरीर से सुंदर रहे और उसे कोई रोग ना हो। उसके बाद ज्ञान का आशीर्वाद इंसान के शरीर में डाला गया ताकि इंसान दूसरे प्राणियों के मुकाबले अलग हो, उसे हर चीज़ का ज्ञान हो और उसी ज्ञान का इस्तेमाल करके वो सही गलत का फैसला ले सके और नई नई चीज़ें बना सके। उसके बाद सम्मान या शर्म का आशीर्वाद डाला गया ताकि इंसान अपने से बड़े लोगों का मान सम्मान करे, मर्यादा पाले और शर्म रखे। और उसके बाद खुशी का आशीर्वाद डाला गया ताकि इंसान के पास जितना भी हो उसी में वो खुश रहे और औरों को भी खुशी दे। जब लगभग सारे आशीर्वाद आशीर्वाद के प्याले से बाहर आ गए तब भगवान ठहर गए और उनके ध्यान में आया, उन्होंने ये महसूस किया सभी कीमती खजानों में से सिर्फ एक ही खजाना बचा हुआ था आशीर्वाद के प्याले में, और वो आखिरी खजाना था संतुष्टि का या शांति का, जो प्याले में सबसे नीचे था। भगवान ने सोचा अगर मैंने ये कीमती रत्न जैसा तोहफा भी दान में दे दिया अपने बनाए हुए इंसानों को, तो वो मेरे बजाय मेरे दिए गए तोहफों को सराहेंगे, उन तोहफों के वश में होकर उन्हें चाहेंगे और उनकी ही पूजा करने लगेंगे, उसी को याद रखेंगे और मुझे भूल जाएंगे और संतुष्ट हो जाएंगे मेरे दिए गए आशीर्वाद के स्वभाव से। और शायद ऐसा ना हो कि आशीर्वाद देने वाले भगवान को ही भूल कर बैठ जाए, और अगर ऐसा हो गया तो हम दोनों भी, भगवान और इंसान, हारे हुए कहलाएंगे।
बाद में भगवान ने सोच समझ कर फैसला लिया कि इंसान को जितने भी आशीर्वाद दिए गए हैं उन्हें उन दुआओं के साथ आराम से रहने दे, लेकिन उनकी अवस्था हमेशा चिंता में ही रहेगी, वो हमेशा असंतुष्ट रहेंगे। भले ही वो कितना भी पैसा कमा ले और ऐशो आराम कर ले, फिर भी वो आखिर में खुद को अंदर से थका हुआ और हारा हुआ, अशांत और असंतुष्ट ही महसूस करेंगे। और अगर इतना होने पर भी इंसानों की अच्छाई उन्हें मुझ तक पहुंचाने का मार्ग नहीं बता पाई तो उनके मन के भीतर का खालीपन, उनकी थकान, अशांति और असंतुष्टि की चरखी की डोर उन्हें मेरे तरफ खींच ही लेगी और आखिरकार मेरे सीने से लगा ही देगी। तो आइए अब पोएटिक डिवाइसेस देखते हैं। पोएम में टोटल फोर स्टांजा है और हर एक स्टांजा में फाइव लाइंस है। पोएम की राइमिंग स्कीम है A B A B A. First poetic device है मेटाफर। मेटाफर का मतलब होता है एक सीक्रेट कंपैरिजन दो डिफरेंट थिंग्स या आइडियाज़ के बीच। पोएम में ग्लास ऑफ ब्लेसिंग मेटाफर है। यहाँ पर क्वालिटीज़ जो इंसानों के अंदर मौजूद होती है, जो टोटली डिफरेंट थिंग है, उसे सीक्रेटली कंपेयर कर रहे हैं गॉड की ब्लेसिंग के साथ। यहाँ पर क्वालिटीज़ को ब्लेसिंग से कंपेयर किया गया है। Bestow this jewel also on my creature, ये लाइन मेटाफर है। यहाँ पर बिस्टो जो कि गिफ्ट ऑफ रेस्ट है, जो कि टोटली डिफरेंट थिंग है, उसे सीक्रेटली कंपेयर किया गया है ज्वेल से, जो कि एक अलग थिंग है। नेक्स्ट फिगर ऑफ स्पीच है पन। पन एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें किसी एक वर्ड को दो मीनिंग होते हैं। Rest in the bottom lay line pun है, जहाँ पर रेस्ट वर्ड के दो मीनिंग है। पहला मीनिंग है द लास्ट वन रिमेनिंग और दूसरा मीनिंग है a quality that help us stop doing something and relax. Next poetic device है एंटीथेसिस। एंटीथेसिस का मतलब है दो आइडियाज़ जो एक दूसरे से कम्प्लीटली अपोजिट है, जैसे कि contrast ideas. Let the world riches which disperse lie contract into a span, ये लाइन एंटीथेसिस है। इस लाइन में डिस्पर्स का मीनिंग है सेपरेट हो जाना, वहीं पर कॉन्ट्रैक्ट वर्ड का मीनिंग है कलेक्ट करना। सेपरेट एंड कलेक्ट ये दोनों भी एक दूसरे से अपोजिट है। वहीं पर रिचेस का मतलब है बिगेस्ट वेल्थ और स्पैन का मतलब है स्मॉल स्पेस, ये दोनों भी एक दूसरे से अपोजिट है। नेक्स्ट है इन्वर्जन। इन्वर्जन का मतलब होता है a term which is use to refer to the inverting of normal words order in a sentence और phrase. Let us said he line inversion है। यहाँ पर said he word correct order में अरेंज नहीं किए गए हैं, ये इन्वर्टिंग ऑर्डर में है, करेक्ट ऑर्डर है let us he said.
Rest in the bottom lay line inversion है जो इन्वर्टिंग ऑर्डर में लिखी गई है। करेक्ट ऑर्डर है rest lay in the bottom. Next है रिपीटिशन। रिपीटिशन का मतलब होता है simple repeating of a words within a short space of words. And rest in nature not the god of nature line repetition है। यहाँ पर नेचर वर्ड दो बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट है एलिटरेशन। एलिटरेशन का मतलब होता है इनिशियल कंसोनेंट साउंड का रिपीट होना। When God at first made man line में मेड वर्ड का और मैन वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड म रिपीट हो रहा है। But keep them with repining restlessness line alliteration है। यहाँ पर रिपाइनिंग वर्ड का और रेस्टलेसनेस वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड र रिपीट हुआ है। और इसी के साथ हमारी पोएम फिनिश होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ Share करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।